हमास के इस्राइल पर शुरू हुए ताबड़तोड हमलों ने पुरे मिडिलीस्ट को जगजोर के रख दिया है इस्राइल और हमास के बीच की भड़की आग को लिबनान ने और पहना कर दिया है उतरी इस्राइल पर अब लिबनान के इस्लामिक प्रतिरोत का काला साया मंडरा रहा है हिजबुल्ला लड़ाके लगातार इस्राइल पर बंबारी कर इलाके में तनाव को बनाए हुए है इस्राइल भी लगातार हिजबुल्ला कमांडरों को धेर कर इसलामिक प्रतिरोत को मुह तोड़ जवाब दे रहा है ऐसे में ये भीशड युद्ध जितना पुराना होता जा रहा है उतना ही खतरनाक भी हिजबुल्ला लड़ाकों की ओर से आये दिन हमलों ने इसके दायरे को कई गुना विनाश की ओर ठकेलने का काम किया है हिजबुल्ला लड़ाके बेहद आकरामक तरीके से इस्राइली बलों पर हमलावर है इस कड़ी में इस्राइली हमलों से बॉकलाए हिजबुला ने इस्राइली कबजे वाले इलाकों पर भीशड हवाई हमलों को अंजाम दिया है लड़ाकों ने इस्राइली मस्गाव एम मिलिटरी साइड पर तैनाज जासुसी उपकरणों को निशाना बनाया समूह ने दावा किया कि से नानियों ने मेटाग बैरक के पास इस्राइली सैनिकों की एक सभा को रॉकेट से निशाना बनाया इसमें इस्राइल को बड़े नुक्षान का अंदिश चताया गया है अपने हमलों की सिरीज में इस्लामिक प्रतिरोध ने तोपों से कबजे वाले लिबनानी कफार शौबा हिल्स में सुमाक का मिलिटरी साइड के पास इस्राइली बलो पर हमला बोला हिजबुल्ला ने अपने लंबे उपरेशन की जानकारी देते हुए बताया कि लिबनानी कफार शौबा हिल्स में रुवैसत अल आलम साइट को तारगेट किया ऐसा दावा है कि इस दोरान सीधे हमले में दुश्मन केमे में जबरदस तबाही मची हिजबुल्ला ने इसराइल को दहलाने के लिए दिन और रात एक कर दी है समू के लड़ाकों ने रात में भी इसराइली ठीकानों पर भीशन हमलों से तबाही मचाए दावा है कि लड़ाकों ने आधी रात में रॉकेट सैलवो के साथ जल अल दीर चौकी में इसराइली फॉज पर अचानक से हमला किया इसके अलावा लिबनान के शहर बाराशीट में इसराइली हमलों के जवाब में इसलामिक प्रतिरोध ने ग्रैड रॉकेटों की बोचार से माउंट नेरिया बेस को निशाना बनाया वहीं इसराइली चैनल 14 ने बताया कि लिबनान से उपरी अल जलील की ओर कम से कम 15 रॉकेट लॉंच किये गए लिबनानी सीमा से करीब 10 किलोमीटर दूर बेत जान तक एमर्जंसी साइरन बचते रहे वहीं एक इसराइली अधिकारी ने बताया कि हिजबुल्ला उत्तरी मोर्चे पर अपने अभियान तेज कर रहा है क्योंकि ये हमले घातक और अधिक शक्तिशाली है अब ये इलाके बड़ी तेजी से खतरनाक होते जा रहे हैं उत्तरी इसराइल में हालाद बच से बच तर हो रहे है हिजबुल्ला के ड्रोन और रॉकेट हमलों के चलते उत्तरी कबजे वाले इलाके में हर दिन अलर्ट साइरन बचते है वहें इसराइली सुरक्षा बलो ने दावा किया कि दकशुडी लेबनान में इसराइली हवाई हमले में हिजबुल्ला के दो सदस्य धेर हुए पताया जाता है कि हिजबुल्ला ने भी अपने दोनों लड़ाकों के मारे जाने की पुष्टी की बीते साल अक्टूबर के बाद से लेबनान के हिजगुला समू के सदस्यों की मौत की संक्या 408 पहुच गई है इससे पहले IDF ने बताया था कि इसराइले एर डिफेंस ने लेबनान से लॉंच किये गए दो ड्रोनों को मार गिराया था जिसमें एक को केरियत शमोना इलाके में मार गिराया गया जबकि दूसरे को इसराइल में प्रवेश करने से पहले ही लेबनान के उपर रोक लिया गया था इससे जुड़े कई वीडियोज और फुटेज भी वाइरल हुए हैं इसमें आयन डोम की गैलीली पैन हैंडल के उपर एक ड्रोन को रोकते हुए देखा जा सकता है प्रवेश सकता है